उत्तर प्रदेश हरदोई के कोतवाली शहर पुलिस ने एक शातिर लुटेरे को गिरफ्तार किया है, जो खुद को सिपाही बताकर लोगों को अपने झांसे में लेकर लूट की वारदात को अंजाम देता था। पुलिस ने उसके पास से एक बाइक, 1 किलो 400 ग्राम गांजा, खाकी पैंट, 2800 रुपए नगद बरामद किए हैं। आपको बता दें कि पकड़ा गया शातिर लुटेरा पहले भी खुद को एसडीएम स्वाजपुर बताते हुए वसूली करके गिरफ्तार हुआ था। इस युवक को गिरफ्तार करने में सचिन नामक सिपाही का अहम रोल रहा है। मामले का खुलासा करते हुए पुलिस अधीक्षक अमित कुमार ने बताया कि कई दिनों में सार्वजनिक स्थानों जैसे जिला अस्पताल, तहसील, पुलिस कार्यालय, कचहरी सहित अन्य स्थानों पर सीधे साधे व्यक्तियों, बुजुर्गों को एक बाइक सवार पुलिसकर्मी बताकर उनसे रुपए छीनने की घटनाओं को अंजाम देता था। इस मामलों में खुलासे के लिए एएसपी पूर्वी व सीओ सिटी के पर्यवेक्षण में शहर कोतवाली पुलिस की टीम लगाई गई थी। पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली कि इस प्रकार का संदिग्ध व्यक्ति जानकारी में है। पुलिस ने जाल बिछाया और उसे गिरफ्तार किया। उसने अपना नाम इसहाक अली निवासी ग्राम बरखेड़ा, थाना बहेटा, गोकुल बताया। पुलिस ने उसके पास से 1 किलो 400 ग्राम गांजा, एक खाकी पैंट, एक मोटरसाइकिल बिना नंबर प्लेट की बरामद की है। इसके पास से 2800 रुपए भी मिले हैं। एसपी ने बताया कि इसके पहले भी 2014 में इसने खुद को एसडीएम स्वाइजपुर बताकर सदर तहसील में वसूली करते पाया गया था। इसे गिरफ्तार कर जेल भेजा जा रहा है। हरदोई से संवाददाता शाहिद अली की रिपोर्ट।
पिछले कुछ दिनों से शिकायत आ रही थी कि एक व्यक्ति जो है पुलिस की वर्दी में घूमता है और लोगों से बेवकूफ़ बनाकर उनको बहकाकर उनसे पैसे इत्यादि ऐंठ लेता है, जिसमें एक व्यक्ति द्वारा बीड़ी इत्यादि पिया जा रहा था तो उसमें उसको बहका के उससे 15,000 रुपये इसने ठग लिए थे। साथ ही ये पहले भी ये व्यक्ति जो है जेल जा चुका है, जिसमें ये पहले एसडीएम सवायजपुर बन के इधर उधर लोगों से वसूली किया करता था, जिसके संबंध में इसमें 2014 में मुकदमा भी पंजीकृत था। इस व्यक्ति का नाम इसहाक अली है और इसको जब सूचना मिली तो सूचना के आधार पर, मुखबिर सूचना के आधार पर इसको गिरफ्तार किया गया। इसके पास से गांजा भी बरामद हुआ, साथ ही इसके पास से एक हीरो होंडा मोटरसाइकिल बरामद हुई, जिसका कि अभी पता नहीं चल पा रहा है कि मोटरसाइकिल कहाँ की है, यह बताने में अक्षम रहा है। उसके ऊपर भी मुकदमा पंजीकृत है। पुराने 2014 से लेकर अभी तक 3-4 मुकदमे इसके ऊपर पंजीकृत हैं और ये पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन ये काफ़ी तेज़ तर्रार है और अलग अलग अपने पदवी बताते हुए लोगों से ठगी वसूली इत्यादि किया करता था। आज इसको गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है।
वर्दी वगैरह भी कुछ बरामद हुई है।
इसके पास से एक वर्दी बरामद हुई जिसमें एक खाकी पैंट है तथा एक जैकेट इत्यादि भी थी। शर्ट वर्दी की इसके पास नहीं थी, लेकिन वो ढक के इस प्रकार रखता था ताकि लोगों को पता न चले और सीधे साधे लोग इसमें इसके झांसे में आ जाते थे।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।